आपको बहुत बहुत स्वाकत है में नाम धर्म और आप देखरों मेरा चैनल करियाड़ा जो दुफ़ा से हम चैनल को देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रिस करें ताकि नए वीडियो के निटिविकेसन आप लोगों को मिलती रहें आज की वीडियो में हमें बहुत इक अमाल के टॉपिक में बात करेंगे कि पहली बार अगर आप जॉब करने जा रहे हो चाहिए वो प्राइवेट कंपनी हो चाहिए वो गवर्मेंट जॉब हो तो किन-किन बातों का आपको जरूरी ध्यान रखना चाहिए पूरी वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे वीडियो पूरा देखेगा तभी आपको समझ में आएगा कि किन-किन बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है तो सबसे पहले कि जैसे आपको प्राइवेट सेक्टर में फर्स जॉइनिंग हो तो थोड़ा साथ को प्रोफेशनल फॉर्मल वे में जाना चाहिए जाते दिखावा नहीं करना चाहिए कि फर्स जे बहुत नामल से जाओ सबसे हाई हलो करो जो मिलने आ रहा है गुद मॉर्निंग जो आपसे सीनियर है उनको थोड़ा रिस्पेक्ट दो जो अभी आपके साथ बैच्मेंट है उनसे थोड़ा मेल में लाब करो एटिट्यूड मत दिखाओ और मतलब ऐसे फ्रेंडली इंवार्मेंट की तरह से अपने आपको भी है करो और कोई भी काम दे तुसको ट्राइ करो कि फर्स जो काम उस दिन दे उसी को सेम टाइप बे क्लियर कर दो मतलब कम्प्लीट कर दो उसके बाद यह होता है कि जैसे वहाँ भी बहुत जदे politics चलती है, उफिसेल politics चलती है, ग्रूप बने होती है एक ग्रूप कुछ और कहेगा एक ग्रूप कुछ और कहेगा तो ट्राइ करो कि ऐसे गद्मदी चीज़ों में ऑफिसेल Bugünक्स में कभी मत फसो यह ऐसी चीज़े होती है जो आपके career growth को रोग दे तो ऐसे लोगों से आपको दूर रखना होगा, प्रोफेशनल वे में वियाइब करना होगा, प्रोफेशनल वे मतलब काम से काम मतलब, उनसे जो काम पढ़ रहा है, काम लो, काम करो, बात खतम, मतलब प्रोफेशनल वे में अगर आप वियाइब नहीं करोगे, तो वहां पे ब उसको impact डालता है तो time पे आते जाते रहोगे तो भी रहता है best रहता है आपके job के लिए आपके career के लिए तो time से आना जाना और एक चीज और है कि जब थोड़ा सा एक दो महीने job कर लो तो समझ जाओ कौन senior है कौन junior है उसी according उसको respect देना start कर दो कि यह नहीं कि फुली attitude में भर है, और दे रहो, और रिस्पेक्ट नहीं दे रहो, तो वहाँ पे कहीं नहीं थोड़ा सा आप लाइग कर जाओंगे क्योंकि जब का mulia, कि आपका इंक्रिमेन अता है, सैल रही इंक्रिमेंट होतीया, वो next design, same time पर जो भी boss आपको काम दे, try करोगी, complete कर ले, smart work करने की हमेशा office में कोसिस करो, hard work करने की जुरूरत नहीं है, जूटी का अफ़वा फैलाने की किसी भी चीज की जुरूरत नहीं है, कि official environment में पढ़के, political environment में पढ़के, आप वहां का अपना महौल खराब कर लो, तो इन सब बातों का जरूर ध्यान देगे, तब ही आप किसी company में या किसी organization में long term टिक पाओगे, पता चला कि आप गए हर महीने, दो महीने आपके बवाल हो रहे हैं, बहुत भी आपसे परिसान हो जा रहा है, क्यार ये बंदा कैसा, जब से IRK तब से बवाली करा रहा है, तो वहाँ पर बहुत सारी problem फ़स आती है, तो ये सब चीज़े आपको ध्यार में रखना बहुत ज़रूरी है, इसलिए ये particular video मैंने पने 5 साल के experience के अधार पर बनाया है, बहुत सारी चीज़े देखी, बहुत चेहरे देखे लोगों के, बहुत सारी official बाते देखी, तो मैंने स दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए होगी, वीडियो को लाइक, चैट, कमेंट करना ना भूले, थेंक्यू, चैहरे, नमस्कार दोस्तों